हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chalo Film Sune में। आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहे हैं Stranger Things Season 4 के एपिसोड नंबर 1 को। तो let's roll up the intro और Chalo Film Sune. तो कहानी शुरू होती है थोड़े से पास से, जहां पर हम उसी जगह को देखते हैं जहां पर 11 को काफ़ी पहले रखा गया था। इस जगह पर हम डॉक्टर मार्टिन को देखते हैं। डॉक्टर मार्टिन वही शख्स होते हैं जो कि सारे ऑपरेशन को चलवा रहे थे, जिसमें वो अलग-अलग टेस्ट सब्जेक्ट के ऊपर उन्हें साइकिक पावर देने का ट्राई कर रहे थे। पर अब यहाँ पर वो एक बच्चे के साथ ऐसे ही बात कर रहे होते हैं और उसकी टेलीपैथी को इम्प्रूव कर रहे होते हैं कि तभी अचानक से उन्हें चीखें सुनाई देती हैं और बाद में हमें ये दिखता है कि सभी लोग मरे हुए हैं, सारे टेस्ट सब्जेक्ट भी मरे हुए हैं और वहाँ पर 11 चुपचाप खड़ी होती है। उसकी आंखों में से और नाक में से खून निकल रहा होता है, जिसे देख करके हमें ये समझ में आता है कि ये सारी तबाही छोटी 11 ने मचाई हुई है। और सीन यहीं पर कट हो जाता है। अब हम प्रेजेंट टाइम को देखते हैं, जहाँ पर 11 विल की फैमिली के साथ कैलिफोर्निया में शिफ्ट हो गई है और वो यहाँ से माइक को लेटर लिख रही होती है, जो कि अभी भी हॉकिंस में होता है। यहाँ पर वो लेटर में ये सब लिखती है कि उसकी मैथ्स बहुत अच्छी है, उसके काफ़ी सारे दोस्त बन गए और वो काफ़ी ज़्यादा खुश है। पर रियलिटी इससे बिल्कुल उल्टी होती है। हाई स्कूल में कोई भी उससे बात नहीं करता है और उसका एक भी फ्रेंड नहीं होता है। वो यहाँ पर एक प्रेजेंटेशन भी देती है, जिस पर भी वहाँ की टॉपर उसका मजाक उड़ाती है। इनफैक्ट वो उसे बुली भी करती है और इस सब कुछ की वजह से 11 को रोना आ जाता है। अब उसकी गलती भी नहीं होती है क्योंकि इतने सालों से उसने पढ़ाई तो करी नहीं थी, तो अचानक से उसके लिए हाई स्कूल की पढ़ाई करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। ये 1986 का टाइम होता है और ये लेटर जब हॉकिंस में बैठे माइक को मिलता है तो उसे तो यही लगता है कि 11 वहाँ पर चिल कर रही है, तो वो भी यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ खुश हो जाता है। और अब हम देखते हैं कि हॉकिंस में इस वक्त कौन है और क्या कर रहा है। माइक और नैन्सी दोनों भाई बहन होते हैं और अभी माइक ने एक हेल फायर क्लब नाम का क्लब भी ज्वाइन कर लिया होता है, जहाँ पर हम डस्टी को देखते हैं जो कि दूसरे शहर की अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा होता है और यहाँ पर वो अपने रिजल्ट को हैक करवा के अपने ग्रेड्स को चेंज करवा रहा था। इसके बाद हम स्टीव और रॉबिन को देखते हैं जो कि काफ़ी अच्छे दोस्त होते हैं और रॉबिन यहाँ पर एक लेस्बियन होती है और उसका किसी लड़की के ऊपर हार्ड क्रश होता है। पर ये बातें वो हर किसी को नहीं बता सकती क्योंकि ये 1986 का टाइम होता है जब लोग ऐसे रिलेशंस को लेकर के ज़्यादा ओपन नहीं थे। इसके बाद हम इन सभी लोग को हाई स्कूल में देखते हैं जहाँ पर काफ़ी सारे चीयर लीडर डांस कर रहे थे क्योंकि उनके स्कूल की टीम बास्केटबॉल मैच जीत करके आई होती है और अभी एक लास्ट मैच बचा होता है। इस टीम में ल्यूकस भी होता है, लेकिन यहाँ पर उसे बस बेंच पे बैठने का ही काम मिला होता है और वो यहाँ पर इस टीम में सिर्फ इसलिए खेल रहा होता है ताकि उसे थोड़ी सी पॉपुलैरिटी मिल जाए। यहाँ पर हम मैक्स को भी देखते हैं जो कि अपने भाई बिली की डेथ के बाद काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है और यहाँ पर उसने ल्यूकस से ब्रेकअप भी कर लिया होता है। इस वक्त वो काफ़ी ज़्यादा वियर्ड बिहेव कर रही थी और ज़्यादा किसी से बात भी नहीं कर रही थी। और डस्टी और माइक यहाँ पर हाई स्कूल लड़कों की तरह ये बताने में बिजी होते हैं कि किसकी गर्लफ्रेंड बेटर है। अब यहाँ पर उन्हें पता चलता है कि आज रात को ल्यूकस का मैच है, मतलब वो मैच है जिसमें उसे बस बैठना है।
लेकिन आज रात में माइक का हेल फायर क्लब में एक गेम है जिसमें कि माइक, ल्यूकस और डस्टी ये तीनों ही होते हैं। लेकिन अब यहाँ पर ल्यूकस उनके गेम में उनके साथ आने के लिए मना कर देता है क्योंकि आज रात में उसका मैच होता है। और ये हेल फायर ग्रुप एक लड़के एडी का बनाया हुआ बेकार सा ग्रुप होता है जहाँ पर वो लोग काफ़ी ज़्यादा गुंडे जैसे लग रहे होते हैं, पर रियलिटी में वो जो गेम खेलने जा रहे हैं वो बिल्कुल ही बच्चों वाला होता है। तो इस अजीब से ग्रुप का जो लीडर होता है एडी, वो माइक को ये बोलता है कि कहीं से भी वो तीसरा मेंबर लेकर के आए और वो मैच को कैंसिल नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्राई करने के बाद भी माइक और डस्टी को कोई भी थर्ड प्लेयर नहीं मिल रहा होता है क्योंकि सभी ने मना कर दिया था। दूसरी तरफ हम विल की माँ को देखते हैं जो कि इस वक्त वर्क फ्रॉम होम कर रही होती है और उनका काम भी अच्छा चल रहा होता है। पर ऐसे ही उनके पास एक पार्सल आता है जिसके ऊपर रशिया के स्टैंप लगे होते हैं। ये देख करके उसे काफ़ी ज़्यादा शौक लगता है और जब वो अंदर खोलती है तो उसके अंदर एक डॉल होती है जो कि रशियन गाना गा रही होती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि ये डॉल रशियन है। अब इसके बारे में वो अपने एक फ्रेंड को कॉल करके पूछती है जिसे हमने पहले भी देखा हुआ है पिछले सीजन्स में, और वो उसे ये बताता है कि उसे डॉल को तोड़ना पड़ेगा। वो डॉल को तोड़ती है तो उसके अंदर से एक लेटर मिलता है जिस पर न्यूज़पेपर के वर्ड्स को काट काट कर चिपकाया गया था और उसके ऊपर ये लिखा था कि हॉप अभी जिंदा है, क्योंकि सीजन 3 के लास्ट में हमने हॉप को मशीन के पास फटते हुए देखा था, जिसके बाद सबको ये लग रहा था कि हॉप की डेथ हो गई है। और इसी बात से इलेवन भी काफ़ी ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि हॉप उसके पिता के जैसा था। लेकिन अब विल की माँ को फाइनली ये पता चल गया है कि हॉप अभी भी जिंदा होता है। यहाँ पर विल की माँ को और हॉप का रिलेशनशिप भी चल रहा था, मतलब सीजन 3 में। दूसरी तरफ हम मैक्स को देखते हैं जो कि खुद में ही काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है और वो काउंसलर के पास भी जा रही होती है, पर वो इतनी ज़्यादा परेशान होती है कि वो किसी से भी ओपन होकर के बात भी नहीं कर पा रही थी और उसके सारे रिजल्ट्स भी ख़राब हो रहे थे। और यहाँ पर मैक्स किसी टाइप की मेडिसिन भी ले रही होगी जो कि शायद डिप्रेशन की होगी। अब यहाँ पर वो वॉशरूम में खड़ी होती है जहाँ पर उसे एक चीयर लीडर दिखती है जो कि काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है, जिसका नाम होता है ग्रेसी। पर अब ग्रेसी उसे यहाँ से जाने के लिए बोलती है और मैक्स के जाने के बाद ग्रेसी को कुछ विजन आता है, उसे अपनी माँ से रिलेटेड विजन आता है जिनकी आवाज़ अचानक से डेमोगॉर्गन जैसी आवाज़ में बदल जाती है और ग्रेसी काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। पर थोड़ी देर बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और उसे लगता है कि शायद उसे वहम हुआ है, मतलब डेमोगॉर्गन या फिर कोई भी और क्रिएचर उसके माइंड के थ्रू उसे अलग-अलग टाइप के डरावने विजन्स दिखा रहा होता है। दूसरी तरफ हम जोनाथन और नैन्सी को देखते हैं जहाँ पर नैन्सी हाई स्कूल की जर्नलिस्ट बनी होती है और जोनाथन कैलिफोर्निया में काम कर रहा होता है। वो अपने कॉलेज के एक्सेप्टेंस लेटर का वेट कर रहा होता है और उसके बाद वो और नैन्सी साथ में कॉलेज जाएंगे और दोनों का रिलेशनशिप परफेक्ट होता है। वो लोग दूर होते हैं फिर भी उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता और काफ़ी अच्छे से उनका चल रहा होता है। इसके बाद हम दोबारा से ग्रेसी को देखते हैं जो कि अब एक जंगल में होती है। यहाँ पर उसे पहले क्लॉक दिखती है पर बाद में वहाँ पर एडी आ जाता है और वो क्लॉक वहाँ से गायब हो जाती है, मतलब एक और उसे विजन आया था। इसके बाद वो एडी से ड्रग्स लेती है और उससे थोड़ी सी बातें करती है। बातों के दौरान उनकी हल्की सी फ्रेंडशिप हो जाती है, जिसके बाद ग्रेसी उसे ये बोलती है कि उसे और स्ट्रॉन्ग ड्रग चाहिए।
और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अब नेक्स्ट सीन में हम जेन को देखते हैं, मतलब कि इलेवन को देखते हैं। इलेवन का रियल नाम जेन होता है, तो यहाँ पर उसका स्कूल में नाम अब जेन ही था, लेकिन हम उसे इलेवन ही बोलेंगे क्योंकि जेन से कंफ्यूजन होगा। तो अब यहाँ पर इलेवन के मैथ्स का पेपर उसे दिया जाता है जिसमें कि वो फेल हो जाती है। अब ये देख करके उसे एक बार फिर से वही बुली करने वाली लड़की बुली करती है। इनफैक्ट वो उसका मॉडल भी गिरा देती है जो कि उसने प्रेजेंटेशन के लिए बनाया होता है। ये देख करके अब इलेवन का गुस्सा पार हो जाता है और वो गुस्से में आकर के बहुत तेज़ी से चीखती है, लेकिन सरप्राइजिंगली कुछ भी नहीं होता, उसकी पावर्स काम ही नहीं करती और ये देख करके वो भी शॉक्ड होती है। पर वैसे अच्छा हुआ, अगर उसकी पावर काम करती तो फिर उस बुली वाली लड़की का तो काम तमाम हो जाता। और अब इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है वापस से हॉकिंस में, जहां पर हम देखते हैं बास्केटबॉल मैच होने वाला था। रात हो चुकी थी और ये फाइनल मैच था। अगर ये मैच इनका हाई स्कूल जीत जाता है तो 22 साल में पहली बार उनका हाई स्कूल जीतेगा। और दूसरी तरफ हम माइक को देखते हैं जो कि ल्यूकस की ही बहन को लेकर के आया होता है, जो कि एज में छोटी होती है। एडी पहले उसका मजाक उड़ाता है क्योंकि उसकी बहन काफ़ी छोटी थी, पर अब यहाँ पर उसकी बहन उसे ऐसा रिप्लाई देती है कि एडी शॉक्ड हो जाता है और उनका गेम भी स्टार्ट हो जाता है। ल्यूकस की बहन यहाँ पर प्रो लेवल की प्लेयर होती है और वो काफ़ी अच्छा खेलती है। यहाँ पर दो सीन साथ साथ में चल रहे होते हैं। एक तरफ वहाँ पर माइक का हेल फायर क्लब का गेम चल रहा होता है और दूसरी तरफ वहाँ पर बास्केटबॉल का मैच चल रहा था। दोनों ही मैचेस चलते हैं जिसमें एक में पूरे टाइम ल्यूकस बैठा होता है, पर लास्ट मोमेंट में एक प्लेयर को चोट लग जाती है तो गेम के अंदर ल्यूकस आता है और वो आखिरी गोल कर देता है और आखिरी सेकेंड पे गोल करने की वजह से उनका स्कूल जीत भी जाता है और ल्यूकस हीरो बन जाता है। दूसरी तरफ माइक वाले गेम में भी ल्यूकस की बहन काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है और वो भी गेम को जीत लेती है। पर ल्यूकस जीतने के बाद अपने बास्केटबॉल वाले दोस्तों के साथ निकल जाता है क्योंकि अब वो फेमस हो गया था और वो माइक और डस्टी के साथ में नहीं जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है मैक्स की तरफ जो कि अपने घर पे होती है और मैच को रेडियो पर सुन रही थी। इसके बाद वो एक डॉग को खाना खिलाने के लिए जाती है जहाँ पर वो ये देखती है कि एडी के घर में ग्रेसी आई हुई है। यहाँ पर ग्रेसी जब अंदर जाती है तो एडी उसके लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ड्रग को ढूंढने लगता है कि तभी अचानक से ग्रेसी को फिर से विजन आता है और वो अपने पुराने घर में पहुंच जाती है। यहाँ पर उसके मम्मी पापा भी होते हैं पर वो काफ़ी ज़्यादा डरावने लग रहे होते हैं। अब यहाँ पर उसके विजन के अंदर, मतलब कि उसके ब्रेन के अंदर, उस पर डेमोगॉर्गन अटैक करता है। इस वाले मॉन्स्टर का नाम हमें अभी तक बताया नहीं गया है तो मैं इसे डेमोगॉर्गन ही बोलूँगी। तो डेमोगॉर्गन यहाँ पर उसके ब्रेन में अटैक करता है और उसे बहुत बुरी तरह से डिस्टॉर्ट करके मार देता है और ये सब कुछ खड़ा एडी देख रहा होता है। मतलब उसके हिसाब से तो ग्रेसी बस चुपचाप खड़ी होती है, फिर वो अचानक से हवा में उड़ती है और फिर उसकी बॉडी की एक एक हड्डी टूट जाती है और ग्रेसी के डरावने फेस पर ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो अगर आपको इसका एपिसोड 2 भी सुनना हो तो comment सेक्शन में एपिसोड 2 comment कर दीजिएगा। और अगर आपको हमारा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.